अफ्रीकी savanna के मध्य में Simba नाम का एक राजसी शेर रहता था। अपने सुनहरे बालों और साहसी हृदय के लिए जाना जाने वाला Simba अपने गौरव का नेता था और ताकत और बुद्धि के साथ उनका मार्गदर्शन करता था। एक दिन अपने क्षेत्र में गश्त करते समय Simba ने पास की झाड़ियों से परेशान करने वाली चीखें सुनी। स्रोत की ओर भागते हुए उसने एक मृग को शिकारी के जाल में फंसा हुआ पाया। असहाय प्राणी को भोजन बनाने के बजाय Simba ने दया दिखाई और एक शक्तिशाली दहाड़ के साथ उसे मुक्त कर दिया। Simba की बहादुरी की खबर फैल गई और हर तरफ से जानवरों ने उससे मदद मांगी। उन्हें कमजोरों के रक्षक और निर्दोषों के रक्षक के रूप में जाना जाने लगा। लेकिन जब जमीन पर सूखा पड़ा तो Simba को सबसे बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ा। एक साहसी यात्रा पर अपने गौरव का नेतृत्व करते हुए उन्होंने एक छिपे हुए नखलिस्तान की खोज की और अपने साथी प्राणियों को प्यास से बचाया। Simba की वीरता ने आशा को प्रेरित किया और एक किंवदंती बन गई जिसने सभी को याद दिलाया कि सच्ची महानता दयालुता में निहित है, न कि केवल ताकत में। जैसे जैसे मौसम बदलते गए और बारिश savanna में लौट आई, Simba की किंवदंती बढ़ती रही। जानवर दूर दूर से उसका मार्गदर्शन पाने के लिए यात्रा करते थे और उसकी बहादुरी की कहानियां विशाल मैदानों में गूंजती थीं। फिर भी प्रशंसा और प्रशंसा के बीच Simba विनम्र बनी रही। वह जानता था कि उसकी ताकत सिर्फ उसकी शक्तिशाली दहाड़ से नहीं, बल्कि उसके दिल में करुणा से आती है। एक दिन जब Simba सूरज की गर्मी का आनंद ले रहा था, डर से कांपता हुआ एक युवा हिरण उसके पास आया। उसने उसे दूर देश के शेरों के झुंड के बारे में बताया जो उसके झुंड को आतंकित कर रहे थे, सबसे कमजोर और सबसे असहाय लोगों का शिकार कर रहे थे। बिना किसी हिचकिचाहट के Simba अपने पैरों पर खड़ा हो गया। उसकी आंखें दृढ़ संकल्प से चमक उठीं। उसने चिकारे के झुंड की रक्षा करने और दुष्ट शेरों के अत्याचार को समाप्त करने की कसम खाई। अपने गौरव को इकट्ठा करते हुए Simba लुटेरे शेरों की गंध का पीछा करते हुए पूरे savanna की यात्रा पर निकल पड़ा। रास्ते में उन्हें चुनौतियों और खतरों का सामना करना पड़ा, लेकिन Simba का साहस कभी नहीं डिगा। अंत में वे दुष्ट गौरव के क्षेत्र में पहुंच गए। जोरदार दहाड़ के साथ Simba ने savanna को न्याय दिलाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर अपने नेता को द्वंद्वयुद्ध के लिए चुनौती दी। लड़ाई भीषण थी, उनके शक्तिशाली प्रहारों से जमीन कांप रही थी, लेकिन अंत में Simba के अटूट संकल्प और न्याय की भावना की जीत हुई। एक शक्तिशाली गर्जना के साथ उसने दुष्ट नेता को हरा दिया और उन्हें भूमि से बाहर निकाल दिया।
जैसे ही savanna में सूरज डूबा, चिकारे का झुंड Simba के चारों ओर इकट्ठा हो गया। उनकी आंखें कृतज्ञता और प्रशंसा से चमक रही थीं। उन्होंने उसे अपना नायक, अपना रक्षक, साहसी शेर कहा जिसकी बहादुरी की कोई सीमा नहीं थी। और इस तरह साहसी शेर Simba की कहानी और भी मजबूत हो गई। उसके कार्य उन सभी के दिलों में अमर हो गए जो savanna को अपना घर कहते थे, क्योंकि अंत में यह सिर्फ उनकी ताकत और शक्ति नहीं थी जिसने उन्हें महान बनाया, बल्कि विपरीत परिस्थितियों में उनकी अटूट करुणा और साहस ने भी उन्हें महान बनाया। दुष्ट शेरों के परास्त होने और savanna में शांति बहाल होने के साथ Simba अपने गौरव में लौट आया। उसका हृदय तृप्ति की भावना से भर गया। हालांकि चुनौतियां बड़ी थीं, वह जानता था कि सच्ची महानता जीती गई लड़ाइयों में नहीं, बल्कि उन जीवनों में है जिन्हें उसने छुआ था और जो आशा उसने प्रेरित की थी। उस दिन के बाद से Simba savanna के महान राजा के रूप में शासन करता रहा। उसकी विरासत उसके विशाल मैदानों में घूमने वाले सभी लोगों के दिलों में जीवित रही। और जैसे ही अफ्रीकी जंगल में एक और दिन सूरज डूबा, साहसी शेर खड़ा हो गया। उसकी अयाल सुनहरी रोशनी में चमक रही थी, जो आने वाली पीढ़ियों के लिए आशा और करुणा का प्रतीक थी। और इस तरह साहसी शेर Simba की कहानी समाप्त हो गई, लेकिन उसकी आत्मा हमेशा कायम रहेगी, एक कालातीत अनुस्मारक की सच्ची महानता दिल की ताकत में पाई जाती है।